वेल्कम टू दीस चैनल, अभी हम लोग देखेंगें, वर्क एन इनर्जी, बैक एक्सरसाइज का सोलूशन, कोश्चन नमबर फोर है, यह निमेरिकल है, तो अच्छे से समझते हैं, सबसे पहले देखते हैं, गीवेन क्या है? गीवेन क्या है? सर्टेन फोर्स, एक्टिंग ओन 20 केजी मास, 20 केजी मास है, 20 केजी मास है, इस पे कोई फोर्स लग रहा है, ठीक है? चेंजे इस वेलोसिटी, 5 मीटर पर सकेंड, तो 2 मीटर पर सकेंड, इसका वेलोसिटी चेंज हो जा रहा है, पहले कितना है? 5 मीटर पर सकेंड, बाद में हो जा रहा है वेलोसिटी, वेलोसिटी कितना हो जा रहा है बाद में? 2 मीटर पर सकेंड, यह है इनिशल वेलोसिटी और 2 है final velocity अब हम लोग देखेंगे आगे क्या है calculate the work done by the force force के द्वारा कितना work done हुआ तो work done होता है work done is equal to change in kinetic energy change in kinetic energy is equal to change in kinetic energy final kinetic energy final kinetic energy minus initial kinetic energy initial kinetic energy final kinetic energy कितना है half m v का square initial कितना है half m u का square v का है final velocity u है initial velocity यहां से half m और half m common आ गया common आ गया यहां बच गया b b का square यहां बच गया u u का square half m कितना दिया हुआ है m दिया हुआ है 20 20 यहां पर 20 यहां पर put करेंगे 20 अब भी यहां पर देखने वाला है भी जो होता है final velocity होता है तो बाद वाला है final velocity ठीक है तो यहां पर करेंगे 2 का square minus u के है 5 5 का square equal to 2 से काटेंगे इसको 10 आ जाएगा 10 2 का square 4 minus 5 का square 25 equal to 10 4 minus 25 minus 21 क्योंकि 25 बड़ा है तो इसका sign होगा अब 2 1 0 और minus इतना जूल आ जाएगा work done तो answer कितना आया 2 1 0 minus 2 1 0 जूल आया work done थैंक यू next वीडियो में हम लोग आगे का question देखेंगे please like share to support this channel thank you जाएगागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागागा